So hey guys, good morning, welcome back to the channel. तो भाई आज लेके आए हैं आप लोगों के लिए दो दो गाड़ियां, ब्रेजा और भाई पीछे खड़ी है Toyota Urban Cruiser Hyryder. तो भाई आज आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है कि दोनों गाड़ियों के बीच में डिफरेंस क्या है, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि भाई ग्रैंड विटारा ले, टोयोटा हाई राइडर लें या फिर ले ब्रेजा फेसलिफ्ट। तो भाई आज आपको सारे के सारे डिफरेंस क्लियर कर दूंगा कि दोनों गाड़ियों के अंदर क्या क्या मिलता है और ये वेरिएंट कौन सा है। तो भाई अपने पीछे खड़ी है Urban Cruiser Hyryder base model और इधर खड़ी है अपनी ब्रेजा फेसलिफ्ट VXI। तो चल के देखते हैं दोनों गाड़ियों के अंदर क्या क्या डिफरेंस मिल जाते हैं और क्या रीजन ऐसे हो सकते हैं कि जिसकी वजह से आपको चूज करनी पड़ सकती है हाई राइडर या फिर ब्रेजा फेसलिफ्ट। तो चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और दिखाते हैं आपको डिफरेंस। तो भाई दोनों की दोनों गाड़ियां हमने एक साथ लगा के खड़ी कर दी है ताकि इनकी डायमेंशन आपको मोटा मोटी फिजिकली दिखा पाए। मतलब नंबर्स में तो आप वेबसाइट्स पे चेक कर सकते हो। दोनों गाड़ियों के टायर जो हमने ऑलमोस्ट आसपास ला दिए हैं, क्योंकि इसका बम्पर थोड़ा सा ज्यादा को निकला हुआ है और इसका हुड जो है थोड़ा सा छोटा है, तो टायर तो मैच नहीं कर पाए। लेकिन हाँ, दोनों की जो लेंथ है वो आपको इस तरीके से दिखाता हूँ कि देखो दोनों गाड़ियां हमने जो है एक पोजिशन पे लगा दी है और अब देख लो भाई गाड़ी की लेंथ कितनी डिफरेंस आ रहा है। तो भाई ये देखो कुछ इतना डिफरेंस मिल जाता है। मोटा मोटी कहें तो भाई ब्रेजा जो है वो लेंथ वाइज ग्रैंड विटारा यानी हाई राइडर से छोटी पड़ती है। वहीं पे अगर हाइट की बात करें तो भाई थोड़ा सा आगे निकल जाती है अपनी ब्रेजा फेसलिफ्ट, वो ले जाती है भाई 40 mm का फायदा। 40 mm जो है हाइट कम है अपनी टोयोटा हाई राइडर की। अच्छा भाई अगर मैं ग्रैंड विटारा बोलूं या हाई राइडर बोलूं तो प्लीज कंफ्यूज मत होना या फिर इस पे ऑफेंस मत होना, क्योंकि भाई दोनों गाड़ियां ऑलमोस्ट सेम है अगर कॉस्मेटिक चेंजेस की बात ना की जाए तो। और हाँ, अगर फुल हाइब्रिड को ना इंक्लूड किया जाए तो भी। और अगर बात करें गाड़ियों की विड्थ की तो भाई दोनों की जो विड्थ है वो दोनों की ऑलमोस्ट सेम है, बिल्कुल भी इसके अंदर नंबर्स में उतना ज्यादा डिफरेंस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। हालांकि देखने में अपनी जो हाई राइडर है दिखने में मेरे को फिजिकली ज्यादा चौड़ी लग रही है, लेकिन नंबर्स मैंने चेक किए हैं तो वो ऑलमोस्ट सेम दिखा रहा है। दोनों ही गाड़ी के अंदर आपको भाई पीछे मिल जाता है भाई शार्क फिन एंटीना, दोनों ही गाड़ी के अंदर मिल जाता है। मेरा वाला बंदर खा गया है, भाई का अभी तक सलामत है, भाई ऐसे ही रहे तो, तो ही अच्छा है, क्योंकि दिखने में यही अच्छा लग रहा है। अब भाई देखो यहाँ पे बेस मॉडल में आपको स्किड प्लेट मिल जाती है और वहाँ पे आपको ये नहीं मिलती है। यहाँ पे बेस मॉडल में भाई आपको मिल जाते हैं डिफॉगर्स, जो कि अपनी गाड़ी में VXI में तो मिल रहे हैं लेकिन भाई बेस मॉडल में नहीं मिलते हैं। अब भाई आप पीछे देख सकते हो हमारा जो टर्न इंडिकेटर है और पार्किंग और रिवर्स वाला जो पूरा लाइट का सेटअप है वो पूरा एक ही सेटअप दिया हुआ है। यहाँ पे उसके लिए एक अलग से छोटा सा प्रोविजन दिया हुआ है और साथ में लाइट को सेपरेटली मैनेज किया हुआ है। पीछे मिल जाती है वहां पे आपको भाई स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग, यहाँ पे मिल जाती है नियो ड्राइव की बैजिंग। तो दोनों ही दोनों गाड़ियां जो है सेम इंजन के साथ आती हैं और दोनों के अंदर आपको स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी का यूज किया हुआ है, जिससे कि भाई दोनों ही गाड़ियां बहुत ही प्यारा माइलेज देती हैं। इस गाड़ी के ऑनर से ही मैंने बात की थी तो उन्होंने मेरे को बताया कि ऑलमोस्ट ट्वेंटी प्लस का माइलेज ये निकालती है हाईवे पे, जो कि सेम ये भी निकाल देती है अगर आप एक अच्छी स्पीड मेंटेन करके गाड़ी को चलाओगे तो। अब भाई बात कर लेते हैं गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की। तो भाई अपनी ब्रेजा फेसलिफ्ट में आपको मिलता है भाई केवल 198 mm का ग्राउंड क्लियरेंस, जो कि केवल नहीं भाई बहुत ज्यादा है अपने आप में, क्योंकि लद्दाख किया हुआ है वहां पे तो कोई कमी फील नहीं हुई तो और भाई कहाँ ही जाओगे। और भाई इसके अंदर मिल जाता है 210 mm का। तो इस मामले में जीत जाती है भाई अपनी अर्बन क्रूजर हाई राइडर और ग्रैंड विटारा ब्रेजा फेसलिफ्ट से। और भाई जब अगर गाड़ियों की बात करें तो सबसे बड़ी चीज आती है भाई इस गाड़ी की रेंज, यानी जो डिपेंड करती है इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी के ऊपर। तो ब्रेजा के अंदर आपको मिलता है भाई 48 लीटर का फ्यूल टैंक, और भाई वहां पे आपको ग्रैंड विटारा और हाई राइडर के अंदर मिलेगा 45 लीटर, यानी 3 लीटर थोड़ा सा पीछे रह जाती है अपनी हाई राइडर इस मामले में। साइड प्रोफाइल की अगर बात करें तो भाई दोनों ही गाड़ियों में आपको अच्छी खासी साइड प्रोफाइल मिल जाती है। दोनों की दोनों के अंदर आपको भाई क्लाइडिंग वगैरह भरपूर दी हुई है, किसी तरह की कोई कमी नहीं है। साइड में आपको भाई टर्न इंडिकेटर्स आपके ओ आर वी एम्स में मिल जाते हैं, तो भाई ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। मेरी गाड़ी के अभी ऑफ है, भाई की गाड़ी के अभी चालू है, तो भाई ये देख लो दिखने में दोनों ही गाड़ियाँ साइड से एक ही जैसी दिखती हैं फ्रॉम दी राइट साइड. अब चलते हैं गाड़ियों की लेफ्ट साइड में। तो भाई लेफ्ट साइड में भी देखेंगे तो आपको सेम अपना क्लैडिंग, और इस इधर की ओर आते हैं तो भाई सेम प्लेन क्लैडिंग। तो दिखने में भाई प्लेन गाड़ियाँ ज़्यादा सुंदर लगती हैं कंपेयरिंग टू जिसमें बहुत ज़्यादा स्पोर्टी डिज़ाइन डिज़ाइन डाल देते हैं ना, तो गाड़ी को थोड़ा सा अलग कर देते हैं। अब डिफरेंस यहाँ पे आता है भाई कि यहाँ पे क्लैडिंग जो खाली नीचे वाले पोर्शन में यूज़ की गई है और डोर्स के ऊपर क्लैडिंग नहीं मिलती है। वहीं पे अपनी ब्रेजा फेसलिफ्ट में भाई डोर के ऊपर भी क्लैडिंग दी हुई है। तो कई लोग बोलेंगे भाई अच्छा है, कई लोग बोलेंगे भाई बुरा है, लेकिन भाई ये अच्छा है। अगर आप पहाड़ों पे जाते हो, छोटा मोटा पत्थर वत्थर लगता है तो भाई गेट पे कोई निशान नहीं आएगा, ठीक है। कोई गाड़ी बगल में खड़ी है, गेट खोलूंगा तो भाई उसकी गाड़ी को नुकसान होगा, अपनी गाड़ी का पेंट नहीं जाएगा। लेकिन वहाँ पे इस चीज़ का अपना फ़ायदा है भाई। देखो दिखने में तो गाड़ी बहुत प्यारी लगती है, सफ़ेद सफ़ेद, जिसको लुक से प्यार है तो भाई वो ये भी देख सकता है, और जिसको डेंट वगैरह से बचना है तो वो इस इस चीज़ को भी पॉजिटिव ले सकता है। तो भाई अब आ गए हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल पे। भाई इसके अंदर भाई आपको मिल जाते हैं डी आर एल्स बेस मॉडल से ही, और अपनी गाड़ी के अंदर भाई आपको नहीं मिलते हैं डी आर एल्स, चाहे इसका वी एक्स आई मॉडल है उसके बावजूद भी। अब आप बात करेंगे भाई इसके अंदर फॉग लैम्प की, तो यहाँ पे भाई फॉग लैम्प लगाने का प्रोविजन ही नहीं दिया गया है, जबकि ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर भाई आपको फॉग लैंप लगाने का प्रोविजन तो दिया गया है, लेकिन फॉग लैंप आपको नहीं मिलते हैं। ये जो फॉग लैंप आपको दिख रहे हैं मैंने आफ्टर मार्केट लगवाए हुए हैं। बाकी अगर लाइट सेटअप की बात करें तो भाई आपको दोनों ही गाड़ी के अंदर मिल जाता है भाई वही प्रोजेक्टर हेडलैम्प हेलोजन बल्ब के साथ, इधर भी और इधर भी, तो दोनों गाड़ियों के अंदर कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा आपको। तो चलो भाई अब आपको एक आम कस्टमर की तरह एक छोटी सी प्रॉब्लम दिखाता हूँ। देखो भाई ये खड़ी है ब्रेजा फेसलिफ्ट, ये आपको मिट्टी कीचड़ दिख रही है, उबड़ खाबड़, अंदर जालियां, उंगली डालो सफाई करो मिट्टी आएगी। इधर देखो ये सारा तामझाम, ये मुझे अच्छा नहीं लगता है, ये मेरी पर्सनल चॉइस है, बाकी सबकी अलग अलग चॉइस होती है इस मामले में।
बाकी यहीं पे अगर बात करेंगे भाई हाई राइडर की, तो इसके अंदर देखो भाई पूरा ग्लॉस एरिया है, मतलब पूरा कपड़ा मारो एक बार में सफाई। इधर भी ये जो दिए पूरी की पूरी भाई पियानो फिनिश है, मतलब जो ये रफ वाला वो होता है ना प्लास्टिक, इस फाइबर के ऊपर है ना क्लीन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, वहीं पे इसके ऊपर कपड़ा मारना ज़्यादा ईजी होता है। तो मतलब साफ सफाई मेंटेनेंस के मामले में थोड़ा सा ज़्यादा कन्वीनियंट होती है ये चीज़। तो भाई बाहर से चलेंगे अंदर की ओर, उससे पहले भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताते हैं, जो कि एक गाड़ी की ऑन रोड प्रेजेंस को ज़्यादा बढ़ा देती है, या फिर अगर आप ऑफ रोडिंग करने जाते हो तो वहाँ पे भी थोड़ा सा, एक तो ये 210 mm का वैसे ही ग्राउंड क्लियरेंस लेके चल रही है, उसके अलावा इसको और ज़्यादा प्रैक्टिकल बनाए थे इसके टायर साइज़। तो भाई अपनी ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर आपको मिलता था भाई 16 इंच का एलॉय व्हील, और भाई यहाँ पे आपको मिलता है भाई 17 इंच का एलॉय व्हील। तो मेरा कहने का मतलब है कि भाई व्हील साइज, मतलब एलॉय व्हील नहीं, चाहे व्हील हो चाहे एलॉय व्हील हो, यहाँ पे मिल जाता है भाई आपको 17 इंच का व्हील। तो भाई इसके अंदर आपको जो टायर साइज मिलता है वो मिलता है दो सौ पंद्रह सिक्सटी आर सेवनटीन, और यहाँ पे मिलता है भाई आपको दो सौ पंद्रह सिक्सटी आर सिक्सटीन. तो मतलब अगर बात करें टायर की प्रोफाइल की, तो ऑलमोस्ट टायर की प्रोफाइल पूरी की पूरी सेम है, खाली एक इंच का डिफरेंस है, सत्रह सोलह। तो भाई गाड़ी के अंदर घुसने ही वाले थे कि अपने को देखने के लिए मिला भाई रिक्वेस्ट सेंसर। अरे वाह भाई, वो भी को ड्राइवर साइड। तो भाई इसका मतलब ड्राइवर साइड तो बिल्कुल होगा ही होगा। देखो भाई दोनों साइड मिलता है बेस मॉडल के अंदर आपको रिक्वेस्ट सेंसर। वहां पे भाई वही अपना पुराना वाला स्पेशल फीचर जो हर एक आम आदमी को नहीं मिलता है, स्पेशल लोगों को मिलता है, चाबी डालो वाला, कोई रिक्वेस्ट सेंसर नहीं है यहाँ पे। हालांकि अगर बात करें तो ये जो चाबी वाला सेक्शन है वो यहाँ पे तरीके से एकदम दुबका दिया जाता है, जो कि चाबी के अंदर आपको मिलता है भाई। इसको आराम से आप निकालोगे और नीचे से चाबी घुसा दोगे और ये अनलॉक हो जाती है। तो ऐसा मत सोचना इसमें चाबी नहीं लग सकती, लेकिन दुबका दिया गया है और दिखाने वाली चीज दिखा दी गई है, जो कि यहाँ पे नहीं की गई है। इसके अंदर देख लो भाई, साफ सफाई ना होने के कारण देखो भाई, और इसके अंदर कैसे कोई डेली इतना डीप क्लीनिंग करेगा यार। तो मतलब देख रहे हो क्या गंदगी हो रही है, अब इसे साफ कराएंगे, ये ध्यान देने वाली बात है। सो गाइज मेरे चैनल पे आपने ब्रेजा फेसलिफ्ट को बहुत ही बार देखा हुआ है, मैंने इसके साथ लद्दाख स्पीति क्या क्या किया हुआ है, बाकी इसकी डिटेल वीडियोस भी पड़ी हुई है काफी सारी। लेकिन फिर भी भाई जो नए लोग आए हैं उन लोगों के लिए इस गाड़ी को भी, इस गाड़ी को भी, दोनों को अंदर बाहर से एक बार दिखाना मेरा फर्ज बनता है। तो भाई चलते हैं सबसे पहले हाई राइडर के अंदर, क्योंकि इसको हम बाद में कवर करेंगे, इसकी बहुत सारी वीडियोज ऑलरेडी है, करेंगे इसी वीडियो में करेंगे, डोंट वरी। चलो चलते हैं पहले हाई राइडर के अंदर। तो भाई सबसे पहले देख लो दोनों गाड़ियों की चाबी भाई, ये है ब्रेजा की चाबी, ये है आपकी हाई राइडर की चाबी। भाई ये चाबी के लिए तो भाई लोग पैसा देते हैं पाँच पाँच हज़ार रुपये अलग से, दस दस हज़ार रुपये तब जाके मिलती है, या फिर भाई टॉप मॉडल लो, अच्छे मॉडल लो जब मिलती है। ये तो भाई बेस मॉडल में ही दे देते हैं। और मारुति देख लो भाई बारह साल पुरानी चाबी पकड़ा रहा है। काश कोई मेरी वीडियो देख ले और मेरी चाबी अपग्रेड करवा दे। चलो चलते हैं अंदर। तो चलो भाई चलते हैं अंदर, गाड़ी अनलॉक, ये देखो पी करने लगती है भाई, बैठ गए आके। तो भाई सबसे पहले इस टिकटॉक टिकटॉक को बंद करते हैं, ये हो गया बंद। तो भाई अब कर लेते हैं थोड़ा सा मीटर को ऑन। तो भाई सबसे पहले डिस्प्ले में आपको डिफरेंस बता देता हूँ। देखो मीटर तो ऑलमोस्ट सेम है भाई, ये वाला भी ये वाला भी, यहाँ पे जो है आपको ये जो फ्यूल के पॉइंट मिले हैं ये अपने को यहाँ नहीं मिलते हैं, बीचों बीच मिलते हैं। बैटरी का पॉइंट भी वहाँ पे आपको दिया हुआ है जो कि अपना डिजिटल मीटर के अंदर दिखाता है। यहाँ पे इसका टेकोमीटर अलग से दिया हुआ है, तो ये भाई अच्छी बात है। बाकी यहाँ पे आपको शायद सेम ही फीचर मिलने वाले हैं। ये देखो भाई ये ऑन हो गया, तो यहाँ पे सारे के सारे ऑलमोस्ट फीचर सेम है। Traction control, auto start, auto stop का बटन आपको यहाँ पे दिया हुआ है, जबकि हमारी गाड़ी में अपने को मिलता है भाई ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर। यहाँ पे वो आपको जाके दिखाते हैं। अभी इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन दिया हुआ है जो कि ब्रेजा फेसलिफ्ट में अभी जाके देखते हैं मिलता ही नहीं मिलता है, क्योंकि चाबी दिखा दिया यार, अब क्या ही बताऊं कि मिलता ही नहीं मिलता है। चलो ठीक है। बाकी भाई ये पूरा प्लास्टिक का यूज किया गया है जो कि लेदर जैसा दिखने को मिलता है लेकिन होता नहीं है। तो ये अपनी गाड़ी में भी सेम है, वैसा इंटीरियर है। बाकी सेम फैब्रिक का यूज किया गया है, सेम हमारी गाड़ी में भी है। यहाँ पे थोड़ा सा ग्लॉसी का यूज किया गया है भाई, जो कि अपनी गाड़ी में मिस करते हैं हम, नहीं है बिल्कुल भी। यहाँ पे क्रोम के डोर हैंडल्स हैं, वहाँ पे चल के दिखाएंगे। और भाई यहाँ पे मिल जाता है आपको सेम ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल। और भाई यहाँ पे बात करें अगर, देखो यहाँ पे एसी के वेंट्स दिए हुए हैं। यहाँ पे भाई म्यूजिक सिस्टम की कमी रह गई, वरना तो ये गाड़ी पूरी की पूरी कंप्लीट ही है भाई एक फैमिली कार के लिए। यहाँ पे ये बड़ा बुरा लग रहा है देखने में कि यार एक म्यूजिक सिस्टम और डाल देते, दस पंद्रह बीस हजार चालीस हजार, चालीस तो खैर ज्यादा हो गए, पच्चीस तीस हजार रुपये और ले लेते यार। तो उसके अलावा भाई बात करें तो यहाँ पे भाई कुछ ऐसा मिल जाता है इसका डैशबोर्ड। ये देखो भाई ये है इसका ग्लव बॉक्स, सेम साइज लग रहा है मुझे ब्रेजा वाला। और ये देखो ऐसा मिल जाता है आपको यहाँ पे। देखो भाई यहाँ पे भगवान जी के लिए ये जो हम्प है बहुत ज्यादा दिया हुआ है, इस वजह से मुझे थोड़ा सा लग रहा है भाई कि भाई थोड़ा सा मुझे है ना भाई इसका शीशा छोटा लग रहा है मेरी ब्रेजा के कंपैरिजन में। मतलब अगर आप बात करें कि व्यू की तो थोड़ा सा मुझे व्यू अटका अटका सा लग रहा है। अगर आप बात करोगे बोनट की तो बोनट बहुत ही ज़्यादा मतलब ऊपर को लग रहा है कंपेयरिंग टू my Brezza, क्योंकि ये लग रहा है ऐसे उठा के ऐसे चल रहा है। और ब्रेजा में जो है ये नीचे को है और ये शीशे वाला पोर्शन जो है ऊपर को स्टार्ट होता है, मतलब थोड़ा सा उससे, जैसे कि ये जो अपने वाइपर के ये जो आपको देखने के लिए मिल रहे होंगे वॉशर्स, ये नहीं दिखते हैं उसमें, इसमें हालांकि इजीली दिख रहे हैं। बाकी उसमें जाके अभी आपको दिखाता हूँ अंदर का इंटीरियर कैसे दिखता है। पहले आप इसका एक बार नज़र मार लो भाई, ये कुछ मिलता है ऐसा इंटीरियर। यहाँ पे भाई सबसे बड़ी चीज़ ये दे रहे हैं भाई आर्म रेस्ट, जो कि नहीं मिलता है ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर वीएक्सआई मॉडल में। यहाँ पे भाई आपको मिलती है पीली लाइट। भाई करो कुछ यार, सफेद लाइट दो, दुनिया सफेद लाइट दे रही है भाई। यहाँ पे भी दिया हुआ है मिरर और यहाँ पे भी दिया हुआ है मिरर, चलो ये तो अच्छी बात है। और भाई पीछे भी लाइट दी हुई है, वाह बेटे वाह, मौज कर दी भाई। ये देखो बेस मॉडल का टोयोटा का ये फायदा होता है, फीचर तो भर भर के। अरे वाह, आर्म रेस्ट भी मिलता है भाई पीछे की साइड। अब भाई वाह, पीछे बाद में चलेंगे, पहले चलते हैं अपनी ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर। यहाँ पे भाई आपको सेम ट्वेल्व what का चार्जिंग सॉकेट, और भाई यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम कनेक्ट करने के लिए कोई कनेक्शन नहीं मिलता है, क्योंकि भाई म्यूजिक सिस्टम ही नहीं है तो कनेक्शन का क्या करोगे। यहाँ पे स्टोरेज है, ये फाइव स्पीड का गियर बॉक्स है। यहाँ पे देख लो भाई की रखने के लिए एक छोटी सी जगह है। बाकी ये छोटी छोटी दो कप होल्डर्स हैं। चलो चलते हैं ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर। हाँ अगर मैं बात करूं भाई स्पेस वाइज तो ये मुझे ज्यादा स्पेशियस लग रही है ब्रेजा फेसलिफ्ट के कंपैरिजन में। बाकी अगर आप गाड़ी में बैठ के देखोगे तभी आपको समझ आएगा, ये थोड़ी सी ज्यादा स्पेशियस है अपनी ब्रेजा से। और भाई इसके अंदर आपको मिल जाता है भाई कलरफुल वाला डिजिटल मीटर, जो कि आपको ब्रेजा फेसलिफ्ट में जाके दिखाते हैं कि क्या डिफरेंस आता है। यहाँ पे आपको सेम स्टेयरिंग पे वही वाले कंट्रोल्स मिल जाते हैं। म्यूजिक सिस्टम वाले कंट्रोल्स कॉल उठाने वगैरह के लिए नहीं है, क्योंकि भाई म्यूजिक सिस्टम ही नहीं है, तो बात फिर से वहीं आ जाती है घूम फिर के। उसके अलावा यहाँ पे हेडलाइट एडजस्टर दिया हुआ है। यहाँ पे भाई ये फोल्ड हो जाते हैं आपके जो मिरर्स हैं ओ आर वी एम्स।
अरे हो जा, अच्छा दबे नहीं थे, सॉरी यार। ये देखो भाई हो गए फोल्ड, ये खुल गए और यहाँ पे आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हो। बाकी चारों पावर विंडो आपको मिल जाती है बेस मॉडल से ही। तो भाई जल्दी से चलते हैं ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर। तो भाई यहाँ पे कुछ नहीं मिलता, ये बजने लग गई जैसे वो बज रही थी। दोनों बहनें हैं ना, एक बड़ी बहन एक छोटी बहन। ये लगा दी इसकी चाबी। तो भाई इसका स्टीयरिंग सीधा कर देते हैं। तो भाई यहाँ पे आपको ऐसा मिल जाता है डिजिटल मीटर, यही मैं बोल रहा था भाई, ये है ब्लैक एंड व्हाइट जो कि वहाँ पे कलरफुल मिल जाता है। टैकोमीटर नहीं मिलता है। बैटरी और फ्यूल की रेंज आपको एक साथ देखने के लिए मिलेगी आपके डिजिटल मीटर के अंदर, टैकोमीटर नहीं मिलेगा अलग से। Auto start, auto stop, traction control दोनों ही चीजें आपको दी गई है, लेकिन बटन यहाँ पे दिए गए हैं यहाँ की जगह पे। सेम आपको वैसे ही ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी यहाँ पे मिल जाता है। उसके अलावा बात करें तो भाई ये थोड़ी सी जान डाल देता है गाड़ी के अंदर। अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो भाई ये जो इन्होंने दे दिया है ना वी एक्स आई में, जो वहाँ पे कहने के लिए तो बेस मॉडल है मगर भाई नहीं दिया है, तो भाई ये थोड़ा सा ज्यादा मतलब एक फैमिली कार अगर कोई ले रहा है और कोई बाहर से नहीं छिड़वाना चाहता है तो एक रीजन बनाया है कि भाई ये गाड़ी मुझे थोड़ी सी ज्यादा समझ आ रही है क्योंकि इसके अंदर एक सिस्टम वगैरह सब कुछ फिट होके मिल रहा है। सेकंड मॉडल भले ही ले रहा हूँ, एक तो मेरे पैसे भी बच रहे हैं, प्लस अपने को सारी चीज मिल जा रही है। बाकी आप देख लो भाई ऐसा सिस्टम है, यहाँ पे छोटी स्टोरेज है, यहाँ पे वायर दी हुई है क्योंकि भाई म्यूजिक सिस्टम दिया हुआ है, यहाँ पे कंट्रोल्स दिए हुए हैं। बाकी ये वाला पोर्शन एकदम सेम है। उसके अलावा भाई ये देख लो कुछ इस टाइप का आपको पूरा का पूरा सेटअप मिल जाता है। ग्लव बॉक्स का साइज एकदम आपको सेम मिलता है देखने को। यहाँ पे आपको मिले हुए है भाई I R V M, यहाँ पे आपको माइक मिलता है, यहाँ पे शीशा नहीं है, यहाँ पे शीशा है क्योंकि यहीं पे हमारी वाइफ बैठती है। बाकी एक और चीज दिखाई थी ना भाई, यहाँ पे, यहाँ पे ग्लॉसीनेस नहीं मिलती है, यहाँ पे वो स्टील वाले क्रोम फिनिश के भाई खोलने के लिए बार्स भी नहीं मिलते हैं। तो ये थोड़ा सा ना मतलब सस्तापन दिख जाता है भाई, तो इस चीज को इग्नोर करना पड़ता है क्योंकि पैसे भी तो कम दिए हैं ना। और भाई दोनों गाड़ी के अंदर आपको भाई चार चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, इसके वी एक्स आई में, उसके बेस मॉडल में। इसके बेस की बात करूँ तो भाई वो तो बहुत ही फीकी गाड़ी पड़ जाती है, उसके अंदर इसमें जो मिल रहा है ना वो कुछ नहीं मिलता भाई। तो भाई अब चलते हैं बैक सीट पे हाई राइडर की। ये देखो भाई कुछ ऐसी है गाड़ी, आपका पीछे मिल जाता है भाई आपको यहाँ पे एसी वेंट जो कि अपनी गाड़ी में भी दिए हुए हैं, ये है खाली ब्लोअर। और भाई यहाँ पे आपको लाइट मिल जाती है, ये चीज़ अपनी गाड़ी में नहीं है। पीछे देख लो भाई स्पेशियस है, आर्म रेस्ट दिया हुआ है जो कि बहुत ही प्रैक्टिकल, अगर आपकी फैमिली में कोई ओल्ड एज है और कोई रिलैक्स करके जाना चाहता है, यंग एज भी सो के अगर जाना चाहता है, कुछ लोग होते हैं थोड़े से आराम को ज़्यादा प्यार करने वाले, तो उन लोगों के लिए होता है भाई हाथ रख के सोते हुए जाओ, ज़्यादा कंफर्टेबल होगा। और भाई बीच में देखो छोटा हेडरेस्ट भी दिया हुआ है, जबकि यहाँ पे जिन गाड़ियों में नहीं दिया होता ना वो बहुत ज़्यादा फील होता है भाई, बीच वाला बंदे की गर्दन तो लटकी रहती है, तो बीच वाले की कोई सेफ्टी नहीं है कि यार बीच वाले की कहीं पे इज्जत ही नहीं करते हो आप लोग। सीट फोल्ड करने की बात करें तो भाई इसकी सीट जो है सिक्सटी फोर्टी फोल्ड हो जाती है। वहीं पे ब्रेजा की अभी आपको चेक कराए हैं। तो भाई अब ले चलते हैं आपको ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर। पीछे सेम एसी के वेंट्स वैसे ही, मतलब ब्लोअर, पीछे कोई लाइट नहीं मिलती भाई, कोई आपको आर्म रेस्ट नहीं मिलता। बीच में देख लो भाई कोई हेडरेस्ट नहीं दिया हुआ है, तो बीच वाले की मुंडी लटकी रहेगी। उसके अलावा भाई आप देखोगे कि सीट जो है सिक्सटी फोर्टी फोल्ड नहीं होती है, यहाँ पे पूरा का पूरा फ्लैट बेड बन जाता है। तो यहाँ पे एक चीज़ है कि भाई अगर आपको मैनेज करना है कि तीन लोग जा रहे हैं, थोड़ा सामान के लिए जगह बढ़ा लूँ तो नहीं हो पाएगा भाई, तीसरे वाले को लिटा के ही फेंकना पड़ेगा। अब देख लेते हैं भाई सबसे बड़ी चीज़, भाई दोनों गाड़ियों के अंदर लेंथ का जो डिफरेंस है वो कहाँ पे जा रहा है, बीच में भी गया हुआ है लेकिन सबसे मोटा कहाँ पे जा रहा है वो देख लेते हैं एक बार। तो भाई खोल लेते हैं इन गाड़ियों का बूट।
तो भाई इसका खोला तो भाई इसके अंदर मिल जाता है आपको 370 लीटर का बूट स्पेस। ये देखो भाई कितना गहरा है, मतलब मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और ये देखो, ये देखो भाई मैं सीधा खड़ा हूँ गाड़ी पे यहाँ पे, और ये देखो मेरा हाथ अभी भी दूर है और आधा हाथ और मेरा लग जाएगा जब जाके मैं वहाँ पहुँचूंगा। और डिफरेंस देख लो भाई 370 लीटर, काफ़ी बड़ा बूट स्पेस आपको इसके अंदर मिल जाता है। वहीं पे खोलते हैं ब्रेजा फेसलिफ्ट का बूट। भाई ये खुल जाता है अपना बूट। अगेन मैं चिपक के खड़ा हो जाता हूँ गाड़ी के साथ कुछ इस टाइप से। और भाई देख लो ये मेरा हाथ है और अब देखो हाथ के और उसके बीच में कितना, मतलब हार्डली दो बित्ते का अंतर बचा होगा। ये मिलता है आपको 328 लीटर का बूट। तो अल्टीमेटली उसका बूट भाई बड़ा है क्योंकि गाड़ी बड़ी है, पैसे भी तो ज्यादा दिए ना भाई ने। तो भाई ये देखो कुल मिला के आपको पीछे दिखाता हूँ दोनों गाड़ी का बूट स्पेस ऐसा दिखता है। दोनों के अंदर अभी सामान पड़ा है लेकिन बूट स्पेस असलियत में उसी का ही बड़ा है। हाँ अगर आप उसमें हाइब्रिड लेते हो तो बूट आपका कम हो जाता है क्योंकि भाई उसके अंदर फुल हाइब्रिड की बैटरी लगी हुई है। अभी तो इसमें स्मार्ट हाइब्रिड लगी है इसलिए स्पेस इनका भाई का बचा हुआ है। यहाँ पे भाई आपको हाई राइडर के अंदर मिल जाती है भाई हाइट एडजस्टेबल सीट। वाह मेरे भाई वाह, बेस मॉडल में सब कुछ। और भाई अगर स्टेयरिंग की बात करें तो भाई स्टेयरिंग देख लेते हैं कैसा है स्टेयरिंग भाई। अच्छा ओके, टिल्ट तो है, टेलीस्कोपिक और चेक कर लेते हैं, टेलीस्कोपिक भी है, थोड़ा सा हार्ड है इसलिए भाई खींचने में थोड़ी सी जान लग रही है। वहीं पे भाई ब्रेजा फेसलिफ्ट के अंदर आपको मिल जाती है भाई हाइट एडजस्टेबल सीट। चलो ठीक है भाई, अच्छी बात है, दे तो रहे हो कम से कम। और भाई चलते हैं जरा स्टेयरिंग चेक करते हैं। अरे भाई ऊपर नीचे तो होता है, आगे पीछे, अरे अरे खींचो, अरे नि, अरे निकल जाएगा भाई, नहीं होता नहीं होता, सॉरी यार, गाड़ी चिल्लाओ मत, सॉरी गलती हो गई, लाइट बंद कर रहे हैं। और बताओ भाई last but not the least आपको सबसे मेन इन्फॉर्मेशन दूंगा इसके प्राइस की, दोनों गाड़ियों के प्राइस डिफरेंस की। उससे पहले आप देख लो भाई कि गाड़ी के इंजन के अंदर क्या क्या चेंजेस आपको देखने के लिए फिजिकली मिल रहे हैं। अंदर तो भाई ऑलमोस्ट सेम इंजन आपको मिल रहा है 1.5 लीटर यानी चौदह सौ बासठ सीसी का स्मार्ट हाइब्रिड के साथ। तो भाई ऐसा इसका इंजन भी है जो कि अभी गंदा हो रहा है क्योंकि नीचे से कोई प्रोटेक्शन नहीं है, लेकिन भाई देख लो ये है अपनी ब्रेजा फेसलिफ्ट का इंजन बे। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इधर आके भाई सेम देख लो भाई इधर भी खुला हुआ है नीचे से, वही रोड दिख रहा है जैसे उसमें दिखता है, लेकिन ये भाई की थोड़ी सी नई गाड़ी है, धुला धुलू के साफ करके रखी है। इंजन ऑलमोस्ट सेम है। अगर बात करें इस वाले पोर्शन की, ठीक है, और यहाँ पे देख लो भाई, और ये वाला देख लो आप, ये पूरा मतलब एक देख लो आप, बैटरी का सेटअप देख लो, सेम इधर आके दिखाते हैं आपको, सेम वही पूरा का पूरा नेचुरली एस्पिरेटेड सेम इंजन दिख रहा है। एक्साइड की सेम बैटरी दिख रही है भाई, एंड सर्वो इधर इधर भी भाई एक्साइड की वही सी एन सर्वो, कौन सर्वो है, सी एन सर्वो है, पता नहीं कौन सी है, धरती तो बन रही है इसके बीच में, सी और एन के बीच में। तो कुल मिला जुला के भाई सेम सेटअप दिया हुआ है, सेम इंजन है। पावर आपको चलाने के बाद ही पता चलेगी, तो दोनों गाड़ियों को चला के देखें, उसके बाद डिसीजन ले कि आपको गाड़ी कौन सी पसंद आ रही है। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो भाई वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, till then stay tuned, take care, bye bye.